So, खलो गाइस की हाल चाल सब बरिया उमीद तो करते है सब बरिया ही हूंगे So, फ़ाइनली इंस्टाग्राम बैन होते होते भी नहीं हुआ क्योंकि भाइ सरकार को भी पता है कि इंस्टाग्राम बैन हो जाएगा तो हम लोगो का कॉन्टेन कहला से आएगा तो इसलिए सरकार ने भी छोड़ दिया बोला कि जा जी ले अपनी जिन्दगी तो इसलिए ना कभी इंस्टाग्राम का ट्रेंडिंग खतम होगा और नहीं हम लोगों का वीडियो तो कुछी दिनों में इंस्टाग्राम पे एक नया ट्रेंड सामने उठके आया है जिसमें देखा गया है कि JTF YCD गेम में जो लड़की लोग चलता है ठिक उसी तरह से ही एक फॉरणर ने भी एक वीडियो बनाए थी बस इस वीडियो को इंडिया में ट्रेंड पे जाने के बाद ही इंडिया के कुछ कलाकारों ने इसके उपर कलाकारी दिखाई है मतलब बच्चे बुरे छोटे मोटे सभी ने इस वीडियो के उपर एक ना एक वीडियो जरूर बनाया है जिस वीडियो को देखने के बाद आप लोग बोलोगे यह तो फिट्टी है सो इसलिए जब तक यह लोग ऐसे वीडियो बनाते रहेंगे तब तब हम लोग इन लोग की खिलिया उड़ाते रहेंगे सो इसलिए बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं शुरू ने भाई पहले यह बाला देखो उसके बाद यह देखो और अब यह क्या है यह इस वीडियो का बनाने का डिजन क्या है मैं बताता हूँ सुनो अंटी जी ने पहले सोचा था अड़े चलो रात का डिनर भी हो गया है थोरा पैदल चलेंगे खाना भी पज़ जाएगा और इंस्टाग्रम पे हग भी दिंगे एक टाइम पे ही सारा काम खला तो यही सोचके अंटी जी ने यह वीडियो बनाई थी हाँ बस यही वीडियो सिर्फ यही वीडियो के वज़ा से सुनो ने तीसरे मंजिल से खूद के अपना जान दे दिया और बंटे वो तो हार्ट पीक पी के सुसाइट करने के कोसिस कर रहा था अभी तक हस्पताल पे भरती है ने ने दोस्तों आप लोगी सोचिए ऐसा मेकप कौन करता है ऐसा मेकप लेकर आगर रात में किसी के सामने खड़ा हो जाओगे ना तो वह बंदर ड़के मारे वही पर मूद देगा या फिर वही पर हार्ट अटक करके मर जाएगा और पहले के जमाने में होता था कि जब इक और नाकाम कोशिश इस वीडियो के बारे में मैं कुछ नहीं बोलूगा यार निक्सट बाला जो वीडियो है वोः ही बता देगा इसके बारे में और भाई मेरे को ये समझ में नहीं आथा कि ये लोग वीडियो स्टार्ट करने के बाद ही पैंट की उठाता है एक तो आठ सेगिंड का वीडियो उसमें भी वाच्टाइम का गैप भाई किसे के पास माचिस है अगर है ना तो इस सुटली बोम को जला दो क्योंकि ये फटने के लिए बहुत उताबला हो रहा है इंडिया में यही लड़की है जो अच्छे से कर पाई है इसको बरना तो सब दिखाने में ही ब्यास्त है भाई किसके बीच क्या आगया टॉपिक था जीटिये सेने रेस आगया रामदेब बाबा इसके पीछे एक गहरा रिस्ता हो सकता है हो सकता है कि रामदेब बाबा ही जीटिये में पत्ता सप्लाइ करता हो भाई सही में इस बंदे ने सच्चाई दिखा दी इस म्यूजिक के उपर जितना भी वीडियो बना है ना सब इस तरह के है इस साउंड के उपर जितना भी वीडियो बना है सबसे जदफ आने ही तो यही वीडियो है तो चलो गाइस आज के लिए बस इतना ही जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर देना और मुझे कमेंट में बताओ इस चैनल पर गेम प्लेइंग वीडियो अपलोड करना चाहिए कि नहीं और आप लोग यहां तक मेरी वीडियो देख चुके हो तो आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया मैं मिलूँगा किसी नहीं वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई